बच्चों, क्या आपने कभी अपने आसपास के सजीवों का निरीक्षण किया है? हम अपने चारों ओर फैले सजीवों की सूची बनाते हैं। सजीवों का वास्तव्य कहाँ होता है ये लिखते हैं। क्या आपकी सूची बन गई है? आपका क्या निरीक्षण है? मुझे विश्वास है कि आपने अनेक सजीवों का निरीक्षण किया होगा और अपनी सूची में उनका समावेश भी किया होगा, जैसे कुत्ते, बिल्ली, छिपकलियां, कीटक, इस प्रकार के प्राणियों की एक बहुत बड़ी सूची बनी होगी आपके पास। इसके अलावा वनस्पतियों में घास, तुलसी, गुलाब जैसी सामान्य औषधि वनस्पति, नारियल, आम, नीम आदि वृक्षों का समावेश होगा। इसके अलावा यदि आपके परिवेश में कोई जलाशय है तो उसके पानी में भी आपको कुछ वनस्पति और प्राणी मिले होंगे। अब आपकी समझ में आ गया होगा कि ये सभी प्राणी एक दूसरे से भिन्न हैं। कुछ छोटे हैं तो कुछ बड़े हैं, कुछ उड़ते हैं तो कुछ रेंगते हैं, कुछ घसीटते हैं। इन सभी प्राणियों में विविधता दिखाई पड़ती है। हमने सिर्फ अपने आसपास दिखने वाले प्राणियों की सूची बनाई है। अब हम विभिन्न जलवायु के प्रदेशों के जैसे रेगिस्तान, पर्वतमय प्रदेश और बर्फीले प्रदेश आदि में रहने वाले प्राणियों का निरीक्षण करने की कोशिश करेंगे। इसके द्वारा हम जान पाएंगे कि इन सजीवों में भी अनेक प्रकार की विभिन्नताएं होती हैं। सवाल ये है कि विविध जलवायु के प्रदेशों में रहने वाले सजीवों में इतनी विविधता क्यों पाई जाती है? क्या आप इसके उत्तर के बारे में सोच सकते हैं? इसका कारण है कि विविध प्रदेशों में विविध प्रकार की जलवायु होती है। अब हम एक उदाहरण देखते हैं। राजस्थान के मरुस्थल में जलवायु कैसी होती है, क्या आप बता सकते हैं? राजस्थान की जलवायु अत्यंत शुष्क, उष्ण होती है और वहाँ बारिश भी कम होती है। बच्चों, इसके विपरीत आप कभी हिमाचल प्रदेश या कश्मीर जैसी जगहों पर गए हैं? वहाँ की जलवायु किस प्रकार की थी? कश्मीर और हिमाचल प्रदेश की जलवायु बहुत ठंडी होती है और वहाँ अच्छी बारिश होती है। अच्छा, क्या आपने ऊंट जैसा प्राणी या कैक्टस जैसी वनस्पति कश्मीर में देखी है? इसका जवाब नहीं होगा। इसका अर्थ ये है कि एक जलवायु में रहने वाला सजीव दूसरे प्रकार की जलवायु में जी नहीं सकता। आपके अनुसार ऐसा क्यों होता होगा? इसका कारण है अनुकूलन की कमी। अनुकूलन क्या होता है? अनुकूलन प्रक्रिया का अर्थ होता है अपने आसपास की जलवायु और वातावरण के अनुसार सजीवों के शरीर में धीरे-धीरे संरचनात्मक और कार्यात्मक परिवर्तन आते हैं, जो उन्हें इन परिस्थितियों के साथ तालमेल रखने में मदद करते हैं।
ये परिवर्तन विकास के दौर में धीरे-धीरे और क्रमशः करोड़ों सालों में होते हैं। आपने साइबेरियन क्रेन इस पक्षी का नाम सुना होगा। ये पक्षी साधारणतया उत्तर ध्रुव के पास होते हैं, जहां अत्यंत ठंड होती है। लेकिन ये पक्षी हर साल नवंबर और दिसंबर महीने में दक्षिण दिशा में उड़कर आते हैं। ये स्थलांतर उन्हें उत्तर ध्रुव की कड़ी ठंडी से बचाता है। इस प्रकार से वर्तन में जो परिवर्तन आता है वह सजीवों को जीने के लिए आवश्यक होता है। इस प्रकार सभी सजीव उनके आसपास के परिस्थिति के अनुसार अनुकूलन करते हैं और स्वयं को जीवित रखने का प्रबंध करते हैं। अब आपके लिए एक प्रश्न है, सोचिए मानव दुनिया में कहीं भी किस प्रकार से रहता होगा। सारांश। बच्चों, आपने ये जान लिया होगा कि जलवायु में प्रदेश के अनुसार बदलाव होते हैं। इसी कारण सजीवों को उस जलवायु के अनुसार निजी परिवर्तन करके अपना अस्तित्व टिकाना पड़ता है। इसका अर्थ है कि हम संपूर्ण पृथ्वी पर सर्वत्र सजीवों का अस्तित्व देख सकते हैं।